उत्तर प्रदेश में हर व्यक्ति सुरक्षित है।
म्यूजिक।
रुको जरा, सबर करो।
यानी गोली मारो जारी रहेगा।
व्यक्ति को सुरक्षा देना, भाई जो गोली मारने की नीयत से आया है तो मुझे लगता है उसको दस बार सोचना पड़ेगा अपने बारे में।
म्यूजिक।
जब बाबा ने पहले ही बोल दिया था कि उत्तर प्रदेश में हर एक व्यक्ति सुरक्षित है, तो उड़ता तीर लेने का शौक रखते हो क्या महाराज? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वेदांत। दोस्तों, आजकल धमकी वाला ट्रेंड चल रहा है। लोग सोचते हैं कि कभी भी किसी को भी धमकी दी जा सकती है, और इसी सोच के साथ एक 25 साल का नवयुवक जो कि मुंबई थ्री में रहता है, उसने भी एक स्टेट के मुख्यमंत्री को, सीएम को धमकी दे डाली, वो भी हल्की फुल्की नहीं, जान से मारने। व्हाट्सएप पे वो लगातार मैसेज भेजता रहा, थ्रेटन करता रहा और कहा कि CMYogi को एक बम विस्फोट में मैं जान से मार दूंगा।
साले मजाक बना के रखते हो, भड़ुआ समझे क्या?
और UP STF ने जब नंबर ट्रेस किया तो इसकी जानकारी महाराष्ट्र एटीएस को दी। महाराष्ट्र एटीएस ने उसे पकड़ा है और पकड़ के अब एसटीएफ को के हवाले कर दिया है। आज संडे के दिन जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब उसकी पेशी होगी, उस, उसको रिमांड में लेने के लिए इजाज़त ली जाएगी कोर्ट से। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये लड़का गार्ड की नौकरी करता है, नाम है Kamran Amin. अब मैं अस्तर कहूं या औकात कहूं, आपको जो शब्द अच्छा लगे उसको चुन लीजिए। ऐसे ऐसे लोग भी किसी एक स्टेट के सीएम को जान से मारने की धमकी देंगे, वो भी बम विस्फोट में। बाबा ने पहले ही कहा था कि उत्तर प्रदेश का हर एक नागरिक, हर एक व्यक्ति सुरक्षित है, लेकिन ये हल्के में ले रहे थे। अब जेल में जाके वहीं माचिस की तीली बम होगी और मक्खियां आपकी सीएम होंगे किसी स्टेट के, वही तीली विस्फोट करिएगा और मक्खियां <laughs> मारिएगा, जलाइएगा।
अबे साले।
खैर ये सब तो हो गई दोस्तों मजाक की बात, साइड में रख के एक सीरियस नोट पर मैं आप लोगों को दो चीज़ समझाना चाहता हूं। पहला पॉइंट ये कि रिपोर्ट्स में ये भी पता चल रहा है कि ये ड्रग्स लेता है लड़का। अब आप समझिए कि भारत में नशा बहुत से लोग करते हैं और तरह तरह का जितना होगा सब लोग लेते होंगे, अलग अलग तरीके के जितने भी होते होंगे सब लोग लेते होंगे, लेकिन कोई किसी स्टेट के सीएम को, योगी को, मोदी को, राहुल गांधी को, सो, सोनिया गांधी, मतलब जितने भी बड़े बड़े नेता हैं लोग को, और को और तो कोई नहीं जान से मारने की धमकी दे रहा है। यही लड़का क्यों? ये लड़का इसलिए दोस्तों कि पहला पॉइंट ये कि ये नशे में रहा होगा। नशे में रहने पर भी ऐसा क्यों किया? वो इसलिए किया क्योंकि इसके मन में एकदम हायर लेवल की नफरत भर चुकी है। मतलब जितना सामान्य लोग नफरत करते होंगे योगी से, मोदी से या किसी से भी, मतलब ये एकदम अंत सीमा तक जा चुका है जहां पर जाके आदमी फिर क्राइम करने कर, करने की सोच रहा होता है, दिमाग में प्लानिंग कर रहा होता है, वो था। और वही प्लानिंग नशे में बाहर आ गई होगी अगर ये नशा करता होगा तो।
जैसी खबरें बता रही हैं। तो पहला पॉइंट तो दोस्तों ये मेरा कि ये एकदम उच्च स्तर तक जा चुका था नफरत के। अब ये कुछ तो कुछ तो क्राइम करता, इसके दिमाग में प्लानिंग चल रही होगी निश्चित, और वही नशे में बाहर निकल के चली आई और वो इंप्लीमेंट कर गया बिना सही समय देखे हुए, बिना किसी प्रॉपर प्लानिंग के। और दूसरा पॉइंट ये जो पहले पॉइंट से ही निकल के आता है कि अगर ये इस स्तर तक जा चुका था और इतना ज्यादा सोच रहा था कि मैं अब कर ही दूंगा इस चीज को, प्लानिंग चल रही थी इसके दिमाग में लगातार, तो ये भी हो सकता है कि ये अगर होश में भी रहा होगा तो इसलिए ये कर रहा होगा जिससे कि मैं और लोगों की निगाह में आ जाऊं। किसकी? जो कि आईएसआई और बड़े-बड़े जो आतंकी संगठन है उनके निगाह में आ जाऊं, जो विरोधी हैं बड़े-बड़े, जो फंडिंग कर सकते हैं, जो मेरी मदद कर सकते हैं, उनके निगाह में आ जाऊं। क्योंकि कोई इतना मूर्ख तो मुझे नहीं लगता कि डायरेक्ट व्हाट्सएप पे मैसेज करे बिना किसी प्लानिंग के, बिना किसी फ्रॉड नंबर के, बिना किसी एकदम फुल प्रूफ प्लान के साथ, और पकड़ा जाओ, पकड़े जाने के बाद तुरंत कबूल कर ले। तो दूसरा ये है कि ये अपने जरूरत के लोगों की निगाह में आने के लिए भी ऐसा कर सकता है। खैर अब जो होगा वो तो सामने आएगा ही, लेकिन एक चीज से मैं आपको सचेत कर दूं कि अगर आप अपने कार्यस्थल पर, शॉप पर, दुकान पर, घर पर कहीं भी भगवा झंडा लगाते हैं तो आपको जेल हो सकती है। क्योंकि बेंगलोर में अभी हाल ही में ऐसा हुआ है, बाईस तेईस के आसपास, बाईस तेईस मई के आसपास की बात है ये, कि वहां पर भगवा झंडा दुकान पर लोग लगाए थे और एफआईआर फाइल हो गई है। मैत्री कृष्णन नाम के एक शख्स हैं, फेसबुक पोस्ट उन्होंने देखा जिसमें कि उत्तरा कन्नड़ मंडी की फोटो थी जिसमें सब लोग अपने दुकान के सामने भगवा झंडा लगाए थे और उन्होंने एफआईआर फाइल कर दिया। शिव कुमार जिन्होंने ये पोस्ट डाली थी उनके अगेंस्ट एफआईआर हो गया। और मैत्री कृष्णन का कहना क्या है कि सेफ्रॉन फ्लैग लगाकर कर्नाटका पब्लिक प्लेस पर वायलेंस को बढ़ावा दिया जा रहा है। झंडा लगाने से वायलेंस को बढ़ावा दिया जा रहा है, खब तो हवास हो गए हैं क्या? लेकिन ये तो रही बेंगलोर की बात, लेकिन अब आपको जरा सा बाबा के क्षेत्र में ले चलता हूं, CMYogi के क्षेत्र में ले चलता हूं। मेरठ में एक शाहिद नाम के महानुभाव थे जिन्होंने ये मेरठ पुलिस को ट्वीट किया, मेरठ पुलिस को टैग किया ट्वीट करते हुए कि एक सब्जी वाला सेफ्रॉन फ्लैग लगा के सब्जी बेच रहा है, और वजह यही सब जो भी आपने बेंगलोर में देखा। लेकिन वो ये भूल गए कि वो UP में हैं, यहाँ पर सबके लिए एक जैसा न्याय है। और मेरठ पुलिस ने भी कुछ देर बाद उनको रीट्वीट किया और बताया कि उस व्यक्ति को सब्जी बेचने की अनुमति है, फिर वो झंडा लगा के बेचे, चाहे मिरिंडा लगा के बेचे, चाहे अंडा लगा के बेचे,
म्यूजिक।
रुको जरा, सबर करो।
चिउतिया नहीं तो, चिउतिया नहीं तो।
म्यूजिक।
शाहिद जी को कम से कम इतना तो ध्यान देना ही चाहिए था कि ये काम वो बिहार में करते, झारखंड में करते, बंगाल में करते, बेंगलोर में करते तो ये सक्सेस था। ये उत्तर प्रदेश है महाराज, तो आपको बेंगलोर और उत्तर प्रदेश तो घुमा दिया, अब थोड़ा सा आप बिहार झारखंड भी घूम लीजिए। बिहार झारखंड में भी यही हुआ था। नालंदा में सब्जी और फल बेचने वाले जब अपने ठेले पर झंडा लगा लिए तो वहां पर तुरंत एफआईआर हो गया और एफआईआर करते ही पुलिस ने कार्रवाई भी कर दी। समझिए, बाद में दुकानदारों ने और बजरंग दल वालों ने भी आक्रोश जाहिर किया पुलिस के प्रति। लेकिन होता क्या है, कार्रवाई तो हो गई ना, लेकिन ऐसे महानुभावों को इतने से भी चैन नहीं है जब तक ये हमें, आपको, हमारी जैसी विचारधारा वालों को जान से न मार दें।
तब तक इनके, इनके दिल में ठंडक नहीं आएगी। और हम आप ऐसे ही यूट्यूब पर बैठकर वीडियो देखेंगे, वो भी इन्हीं लोगों के। अपने लोगों की वीडियो को शेयर नहीं करना, अपने लोगों की आवाज़ को ऊपर तक नहीं ले जाना। खैर, आज मेरे वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। अगर मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो नीचे डिसलाइक का बटन है, वहां पर डिसलाइक कर दीजिएगा। इतनी आसानी से बिना बात के मैं सॉरी नहीं बोलता हूं। मिलता हूं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।